कलश यात्रा के साथ गोविंद देव जी में शेव महापुराण कल से सवाकरोण मंत्रों से अभी मंत्रीत रुद्राक्षों का वितरित होगा फ्रसाद आचार्य सद्गुरु नाथ जी महराज करेंगे शेव महिमा का वाचन परमश्रधेय मारूती नंदन जी श्रास्त्री जी भी देंगे प्रवचन शहर के आराध्य देव गोविंद देव जी मंदिर के सत्संग भवन में 27 से तीन दिवसिय संपोण कष्ट निवारन शेव महापुराण का आयोजन आचार्य सतिश्चत गुरु नाथ जी महराज द्वारा किया जाएगा गोविंद देव जी मंदिर के महंत अंजन कुमार गोस्वामी के सानिध में हो रहे शिव महापुराण के दोरान पंडित मारूती नंदन जी शास्त्री व्रिंदावन धाम बाले के इस भी प्रवचन होंगे शिव महापुराण 27-28 वा 29 सितंबर को रोजाना अप्रहन 3-7 बजे तक होगी आचार सद्गुरु नाथ जी महराज ने बताया कि मनुष्य के जीवन में समरिध्धी, वैभाव, धन, संपन्रता के लिए भक्तों को विशुद्ध शुद्ध और सिध्ध रूदराक्ष का प्रसाद निशुल्क वितरित किया जाएगा मनुष्य की अभिष्ट मन कामनाओं के सिध्धी होगी, उस संदर्भ को ध्यान में रखते हुए इन रूदराक्षों को सवा करोड मंत्रों से अभिमंत्रित किया गया, जो की प्रसाद स्वरूप वितरित किया जाएगा पहले दिन कलश यात्रा के बाद आवाहित प्रतिष्ठित देवताओं का वैदिक प्रधती के साथ पूजन होगा, इसके बाद शिव महिमा का वाचन होगा जुतिय दिवस भगवान शिव की महिमाओं में उनके दर्शन शास्त्र के आधार पर जीवनों प्योगी उन प्रसंगों का उपाख्यान होगा, जिससे मनुश्य का जीवन उत्क्रिष्ट श्रेष्ठ और व्यभव साली हो सके आखरी दिन बाबा शिव वाव माता परवती की गाथाओं का वाचन होगा